आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं stc के अपने सिम से इंडिया में किसी भी कंपनी के सिम कार्ड को रिचार्ज कैसे करें, यानी इंडिया के किसी भी नंबर पर बैलेंस कैसे ट्रांसफ़र करें, यानी पैसा कैसे ट्रांसफ़र करें। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप इंटर करेंगे star one three four hash, इसके बाद डायल कर देंगे। Star one three four hash dial करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद इसी तरह आप तीन इंटर कर देंगे। इसके बाद सेंड पे क्लिक कर देंगे। सेंड पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप इसी तरह पाँच इंटर कर देंगे। इसके बाद सेंड पे क्लिक कर देंगे। सेंड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सौ रुपये और एक हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप इंडिया का सौ रुपये ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, नीचे यहाँ पर दो इंटर कर देंगे। इसके बाद सेंड पे क्लिक कर देंगे और आप देख सकते हैं चार नंबर पर एक हज़ार रुपये, अगर आप एक हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो नीचे चार नंबर आप इंटर कर देंगे। इसके बाद सेंड पे क्लिक कर देंगे। जैसे मुझे इंडिया का सौ रुपया ट्रांसफ़र करना है तो मैं यहाँ पर दो इंटर कर दूंगा। इसके बाद सेंड पे क्लिक कर देता हूँ। सेंड पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब आप इंडिया के जिस नंबर पर बैलेंस को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, यानी पैसे को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, मोबाइल नंबर आप इंटर कर देंगे। मोबाइल नंबर इंटर करते वक्त आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है। सबसे पहले आपको इंटर करना होगा डबल ज़ीरो नाइन वन। इसके बाद आप मोबाइल नंबर इंटर कर देंगे। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद नीचे दाहिने तरफ सेंड पे क्लिक कर देंगे। सेंड पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आप जितना रुपया ट्रांसफ़र कर रहे हैं इंडिया का, उस रुपये का कितना रियाल कटेगा चार्ज यहाँ पर शो होगा, आप देख सकते हैं। इसके बाद बैलेंस को ट्रांसफ़र करने के लिए आप इसी तरह एक इंटर कर देंगे। इसके बाद सेंड पे क्लिक कर देंगे। सेंड पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं वो ट्रांसफ़र is ongoing है। आपके मोबाइल नंबर पर इस तरह का एक मैसेज भी मिल जाएगा। आप देख सकते हैं transfer completed successfully, balance transfer हो गया, यानी पैसा ट्रांसफ़र हो गया। इसी तरह आप बहुत आसानी से stc की अपने सिम से इंडिया के किसी भी कंपनी के नंबर पर बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हैं।